दोस्तो आज की इस वडियो में हम बात करेंगे पैन काड के बारे में जिसका फुल फॉर्म है पर्मनेंट अकाउंट नंबर जिसको इंकम टेक्स के दुआरा अप्रूब किया जाता है आज हम देखेंगे एनस्डियल पोर्टल के उपर जाके घर वैठे ऑनलाइन पैन काड के डेलिवर किया जाता है तो चले आज की इस वडियो को सुरू करते हैं Online Pan application आप देख सकते हैं Apply Online का उप्सण है तो यहाँ पर application type है application type में आपको select करना है new pan Indian citizen अगर आप फॉरेंड सीटिजन है तो यहाँ पर second बला option आप select करेंगे और जो third बला option है correction करने के लिए और फिर reprint करने के लिए तो यहाँ पर हमारे किसमे phrase apply करने वाले है इसलिए हम select क करेंगे new pen Indian citizen इसके बाद category category में individual trust body of individuals farm अगर किसी company के नाम से बनाना है तो यहाँ पे आप farm के उपर click करके select कर सकते हैं फिर body of individual आप select कर सकते हैं तो यहाँ पे हम एक individual person की नाम से बनाने वाले हैं इसलिए हम select करेंगे individual तो आपके according आप select करेंगे इसके बाद है applicant information यहाँपर title में श्री स्रीमति कुमारी स्री male person के लिए है स्रीमती female person जो married है और और female person unmarered के लिए है कुमारी तो यहाँपर आपके according of select करेंगे तो यहाँपर मैं स्री करता हूं इसके बाद है last name और surname तो यहाँ पे आपका last name डालना है उसके बाद आपका first name और यहाँ पे आपका middle name अगर आपके किसमे single name है तो last name की जगा आपका single name होगा इसके बाद आपका date of birth डालना है जो भी आधर कार्ड पर है उसके बाद email id डालना है valid email id और valid mobile number और यहाँ पे आपका tick mark लगाना है नीचे के तरफ capture field करना है और करना है submit और submit करने के बाद यहाँ पे एक token number generate हो जाएगा इस token number को आप copy करके रखिए या फिर कहीं पे भी note down कर लीजिए क्योंकि अगर pen application error हो जाता है यहाँ पे टोटल पाँच step है guidelines, personal details, contact and other details AO code, document details जो पहला step है आप देख सकते हैं how do you want to submit your pen application documents submit digitally through e-kyc and e-sign paperless submit scanned image through e-sign or forward application document physically अगर आप चाहते हैं physically document को भेजने के लिए pen office में तो यहाँ फिर third बला option अपसिलेट करेंगे अगर आप चाहते हैं upload करने के लिए scan करके तो second बला अपसिलेट करेंगे अगर आप चाहते हैं अधार कार के थूँ e-kyc and e-sign यहाँ पे authenticate करके करने के लिए तो first बला option अपसिलेट करेंगे तो यहाँ पे मैं first बला option अपसिलेट करता हूँ इसके बाद नीचे की तरब जाना है whether pan card is required physical pan card is required यहाँ पे yes physical pan card हमें चाहिए जो की within 10-15 days हमारे घर पर पहुंच जाएगा by post और यहाँ पे अगर आपको नहीं चाहिए श्रिप e-pan card चाहिए तो यहाँ पे no करेंगे तो मुझे चाहिए yes करता हूँ enter other number आधर का जो last four digit number है आपको डालना है तो चलिए मैं enter last four digit में डाल देता हूँ इसके बाद नीचे की तरब है I hereby agree that my photograph is available in other shall be printed on the pan card यहाँ पे करेंगे yes आधर कार में जो भी photo है pan card में print हो जाएगा यहाँ पे yes कर दिया इसके बाद नीचे की तरब जाएंगे full name of the applicant यहाँ पे सारा कुछ details आजाएगा कुछ भी changes करने की जरूरत नहीं है तो यहाँ पे simply आपको gender select करना है तो gender मैं select किया इसके बाद नीचे की तरब जाएंगे have you ever been known by any other name अगर आपको दूसरे किसी नाम से जाना जाता है तो यहाँ पे yes करेंगे अगर दूसरे किसी नाम से जाना नहीं जाता है तो no रहेगा इसके बाद नीचे की तरब जाएंगे नीचे की तरब जाने के बाद आप देख सकते है details of parents यहाँ पे आपका father name डालना है father का last name, first name, middle name mother name यहाँ पे optional है आप डाल सकते हैं फिर blank छोड़ सकते है तो यहाँ पे surname की जगा बता दू अगर single name है तो यहाँ पे last name और surname की जगा single name होगा तो यहाँ पे कोई tension की बाद नहीं काफी सरे मेरे पास comments आता है कि भाई मेरा single name है मैं क्या करो तो अगर आपके case में single name है तो last name की जगा आपका single name होगा तो चले मैं यहाँ पे सरा कुछ details डाल देता हूँ तो यहाँ पे father name डालने के बाद नीचे की तरफ है parents name to be printed on the pen card यहाँ पे pen card पर आपका father's name print होगा और फिर mother's name आप जो भी चाहते हैं यहाँ पे select करना है तो मेरे case में यहाँ पे father name select किया और करता हूँ next next करने के बाद जो second step है personal details source of income क्या है salary, income from house property, income from business income from other source, यहाँ पे no income में कर देता हूँ तो आपके according आप select करेंगे इसके बाद नीचे की तरफ जाना है यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है यहाँ पे है telephone number and email ID यहाँ पे ISD code select करना है search करता हूँ India 91 हमारा code है इसके बाद mobile number आपको दिखेगा नीचे की तरफ email ID दिखेगा और simply आपको करना है next next करने के बाद जो अगला step आता है AO code तो यहाँ पे AO code field करने से पहले बता दूँ यहाँ पे आप save draft करेंगे जैसे एक step को complete कर लेंगे यहाँ पे अगर save draft करेंगे तो आपका जो data है loss नहीं होगा तो यहाँ पे बीच बीच में आप save draft जरूर करिए तो यहाँ पे AO code field करने के लिए simply हम select करेंगे नीचे की तरफ Indian citizen इसके बाद आपका जो भी state है आप select करेंगे तो मेरा जो state है मैं select करता हूँ इसके बाद city आपका select करना है आपका जो भी city है आप select करेंगे city select करने के बाद यहाँ पे main जो important चीज़ है choose AO code तो यहाँ पे कैसे select करना है बता देता हूँ यहाँ पे आपका जो भी nearby आपका municipality है या फिर आपका subdivision है उसी के according आपको select करना है फिर कोई police station है बड़ा तो यहाँ पे आप select करेंगे तो आपके according आप select करेंगे तो मेरे case में जो भी है मैं select कर लेता हूँ यहाँ पे नीचे की तरब आपको select करना है और उपर की तरब आप देख सकते हैं automatically आ चुका है कुछ भी करने की जरूरत नहीं है तो यहाँ पे AO code बगर सब कुछ आने के बाद simply करना है next next करने के बाद जो final step है document details document details में नीचे की तरब जाएंगे और declaration में आप देख सकते हैं I.O.E. यहाँ पे नाम रहेगा यहाँ पे simply आपको करना है himself और herself करने के बाद place आपका डालना है तो यहाँ पे भी काफी सतरे मेरे पास comments आता है कि भाई place में क्या डाले place में आप जहाँ से apply कर रहे हो उसी का address डाल दो address पूरा address नहीं कोई भी city ए फिर village होगा वही डाल दो आप कोई दिक्कत नहीं तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ मेरा जो भी यहाँ पे city ए फिर village name है place जहां से मैं apply कर रहा हूँ तो यहाँ पे place और यहाँ पे date दिखेगा तो यहाँ पे डालने के बाद finally आपको करना है submit और submit करने के बाद कुछ time लग सकता है wait करेंगे और आप देख सकते है your application is submitted please confirm details तो यहाँ पे आप देख सकते है personal details में आधार का जो first eight digit है यहाँ पे आपको डालना है तो आधार का first eight digit में डाल देता हूँ और डालने के बाद आपको नीचे की तरब जाना है नीचे की तरब आपको पूरा जो form है सही से check करना है तो यहाँ पर आप देख सकते है, full name of the applicant, यहाँ पर नीचे की तरफ जाएंगे, तो यहाँ पर नीचे की तरफ finally करता हूँ, proceed, अगर आपको लगता है कुछ भी correction करना है, तो यहाँ पर edit के उपर click करके edit कर सकते हैं, तो चले मैं सब कुछ देख लिए ठीक है, तो करता हूँ proceed, proceed करने के बाद जो अगला step आता है, mode of payment, payment करने का option आ जाता है, तो यहाँ पर मैं select कर लेता हूँ, online payment through paytm, तो यहाँ पर paytm के थू कर सकते हैं, फिर online payment through buildx भी कर सकते हैं, तो यहाँ पर buildx ही कर लेता हूँ, मेरे पास phone पे Google पे है, और buildx मैं select करने के बाद नीचे की तरब जाता हूँ, I agree to the terms and service, यहाँ पर टामसन सर्विस है, पूरा आप read कर सकते हैं, और करना है proceed to payment, और proceed to payment करने के बाद आप देख सकते हैं, इसको भी आप एक screenshot रख सकते हैं, तो मैं चलिए screenshot ले लिया, और screenshot लेने के बाद सिंप्ली करता हूँ, पे confirm करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, payment gateway में redirect हो जाएगा, यहाँ पे debit card, credit card, internet banking, QR, wallet cash सब कुछ है, तो आपके according आपके पस जो भी payment method available है, यहाँ पे select करके आप कर सकते हैं, तो चलिए मैं यहाँ पे phone पे से कर देता हूँ, select करता हूँ QR, और यहाँ पे beam upi select करके करता हूँ make payment, तो थोड़ा time लगता है मैं payment कर दी, आप देख सकते हैं, waiting for the response from buildx, it may take up to one minute, kindly do not refresh your page और close the browser, आप browser को close मत कीजिए, refresh मत कीजिए, automatically redirect हो जाएगा, पेज redirect होने के बाद कुछ इस तरह interface आएगा, payment received आपको दिखाई देगा, transaction successful, यहाँ पे निचे की दरब simply करेंगे continue, continue करने के बाद आप देख सकते हैं, authenticate, आधर to proceed further, most important part है, यहाँ पे simply हम tick mark लगाएँगे, और करेंगे authenticate, और authenticate करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, continue with EKYC, यहाँ पे click करेंगे, click करने के बाद आपके आधरकार पर जो भी mobile number link है, उसी number पर एक OTP आएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं, OTP verification में OTP का एक option आचुका है, तो यहाँ पे OTP मुझे receive हो चुका है, मैं डाल देता हूँ OTP 869837, और OTP डालने के बाद सिंप्री करता हूँ submit, अगर आपको OTP receive नहीं होता है, तो यहाँ पे regenerate OTP up कर सकते हैं, सो submit करने के बाद जो अगला step आएगा, आप देख सकते हैं, यहाँ पे करेंगे continue with e-sign, और continue with e-sign करने के बाद यहाँ पे tick mark लगाएंगे, I hear by authorized NSDL, e-governance infrastructure limited, यहाँ पे आपका पूरा आधर नमबर डालना है, तो चलिए यहाँ पे मैं पूरा आधर नमबर डाल देता हू और आधर नमबर डालने के बाद simply करना है send OTP, और send OTP करने के बाद फिर से एक OTP receive होगा आपके mobile नमबर पर, तो wait करेंगे यहाँ पे OTP आने तक, और यहाँ पे OTP डालके simply करेंगे verify OTP, so यहाँ पे OTP डाल दिया, simply करता हूँ verify OTP, और verify OTP करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, हमारा जो application है complete हो चुका है, यहाँ पे करता हूँ never, और यहाँ पे आप देख सकते है acknowledgement, यहाँ पे thank you for using online facility for pen application, यहाँ पे download PDF क्लिक करके आप PDF format का भी download कर सकते है, यहाँ पे जो acknowledgement है, और आपके पास mail के द्वारा भी मिल जाएगा, so यहाँ पे PDF file को open करके द open हो जाएगा, for security reason यहाँ पे blur करके रखा, और इस acknowledgement copy को आप download करके रखे, कोई किसी भी जगा भेजने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपने आधार से authenticate करके apply, दोस्त आपको दिखा दिया किस तरीके से आप घर बैठे online pen card के लिए apply कर सकते हैं, इस वीडियो पसंदे है, तो